तो दोस्तो 2019 में वेसे तो कई बड़ी बड़ी फिल्में आई, कुछ फिल्में हो गई सूपर हिट, कुछ रह गई फ्लोप तो कुछ रह गई ब्लोकबस्टर हिट लोकिन दोस्तो 2019 अक्षे कुमार और आजे देवगन के लिए काफी बड़िया साल रहा क्योंकि 2019 में अक्षे कुमार ने भी सभी फिल्में हिट सूपर हिट दी वही आजे देवगन की भी इस साल दो फिल्म है इदेदे प्यार दे और टोटल धमाल और दोनों ही फिल्म है बॉक्स ओविस पर बड़ी सक्सेस रही लेकिन दोस्तो आप 2019 खतम हो रहा है और 2020 की सुरुवात होने वाली है और दोस्तो 2020 की सुरुवात में सबसे पहली फिल्म आने वाली है हमारे बोल्यूट के सिंगम यानि की आजे देवगन की जिस फिल्म का नाम है ताना जी और इस फिल्म को डारेक्ट किया है ओम रोत ने और इस फिल्म में सूपरिष्टार आजे देउगन के साथ में है उनकी मिसेस यानी की काजोल मेम तो दोस्तो फिल्म का ट्रेलर आज रिलिज हो चुका और ट्रेलर देखने में काफी ग्रेंड और काफी धमाकेदार है जिस फिल्म में अताना जी का केरेक्टर प्ले कर रहे है आजे देऊगन दोस्तो फिल्म का ट्रेलर जब आज रिलीच हुआ ट्रेलर को देखने से पहले मूझे ट्रेलर से काफी जादा उमीदे थी कि ट्रेलर एक नमबर का होने वाला है लेगन दोस्तो जब मैंने इस ट्रेलर को देखा तुम्हें ट्रेलर को देखकर पूरी तरह से सोगड हो चुका हूँ जहां दोस्तो जिस तरह की ट्रेलर से उमीद थी उससे कही ज़्यादा बेटर ट्रेलर है ट्रेलर की खास बातों की नजर डाली जाया तो दोस्तो ट्रेलर में जो एक्शन सीन दिखाये गये हैं वो कमाल के लग रहा है और काफी नहे हैं साथी साथ दोस्तो इस तरह की जो हिश्ट्री फिल्में होती है उनमें VFX का भी काफी बड़ा योगदान रहता और दोस्तो ताना जी के ट्रेलर का जो VFX है वो काफी धमाके दार है और साथी साथ दोस्तो जो आजे देवगन सर का लूक है वो भी कमाल का लग रहा और ताना ज आजे देवगन के जगह और कोई होता तो सायद वो इतना सूट नहीं कर पाता जितना आजे देवगन कर रहे है इसके अलाओ दोस्तो ट्रेलर में हमें काजोल मेम की भी थोड़ी जलक देखने को मिल रही है और काजोल मेम भी काफी बड़ियां लग रही है तो दोस्तो गुमा ऐसमार डोब करेंग करेंगे तो यहीं लगता है कि उन्होंने अपने करियर की बेश टेक टिंग की है ताना जी फिल्म में तो दोस्तों आप देखते हैं कि ताना जी फिल्म आजेदेवगन सर के करियर की सबसे बड़ी ब्लोग बश्च्टर फिल्म बनती है या नहीं क्यूंक बोक्स ओफिस पर कम से कम 300 करोड का कारोबार कर सकती है जया दोस्तों ये फिल्म सिर्फ महराष्ट्रा में ही 100 करोड से 120 करोड तक की कमई करेगी और अगर ओल इंडिया की बात की जाए तो कम से कम 200 या 300 करोड का कारोबार कहीं नहीं गया तो दोस्तो आजे द्योगन के जितने भी फेंस हैं सभी के लिए अच्छी ख़बर है कि ये फिल्म रिलीज होने के पहले ही ब्लोकबश्टर होने वाली है वेसे दोस्तो आपको क्या लगता है ताना जी फिल्म बोक्स ओफिस पर कितनी कमई कर सकती है दोसो करोड, ढईसो करोड, तीनसो करोड या साड़े तीनसो करोड आपनी राए मुझे कमेंड बोक्स में कमेंड करके जरूर बताए और ताना जी फिल्म से जूड़ी हर एक छोटी बड़ी खबर के लिए मेरे और आपके इस चैनल एके भी मेडिया को सब्सक्राइब करना ना भूले